वीडियो पूरा देखने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को subscribe करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए।
आजकल हम सभी इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। कोई भी चीज़ अगर हमें खोजना होता है तो google पे जाते हैं या chrome browser में जाते हैं। तो क्या आपने कभी सोचा है google और chrome में क्या फ़र्क है? मेरे पास बहुत सारे प्यारे मेंबर्स का मैसेज भी आया था जिनका ये कहना था google और chrome में क्या फ़र्क होता है मुझे बताएं। तो आज की इस वीडियो में आपको ये क्लियर करने वाला हूँ google और chrome में क्या फ़र्क होता है। तो वीडियो के लास्ट तक हमारे साथ बने रहें। Google एक सर्च इंजन है जबकि Chrome एक ब्राउज़र है। Chrome browser में हम कोई भी चीज़ सर्च करते हैं तो Google की सहायता से हमें वो रिजल्ट देता है। Google एक मल्टीनेशनल कंपनी है और इस कंपनी की इनकम की बात की जाए तो इसकी एक दिन की इनकम 6.7 करोड़ है। Google को दो पीएचडी स्टूडेंट ने बनाया था। पहला का नाम सर्जी ब्रिन है, दूसरा का नाम लैरी पेज, जो स्टूडेंट यूनिवर्सिटी कैलिफोर्निया के स्टूडेंट थे। Google ने बहुत सारे प्रोडक्ट का लॉन्च किया है। तो आज को आज मैं आपको इस वीडियो में सारा क्लियर करने वाला हूं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं Google ने किस किस प्रोडक्ट का लॉन्च किया है। Google का प्रोडक्ट है Gmail, Google plus, books, calendar, Google drive, earth, image, Google maps, Google now, Google patents, Google photo, Google translate और यूट्यूब। Google के ऊपर आप जो भी चीज़ सर्च करते हैं आपकी सारी एक्टिविटी का वो रिकॉर्ड रखता है। Google दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला इंटरनेट ब्राउज़र है। Chrome browser का लॉन्च 2008 में किया गया था।